आज से संसद के बजट सत्र का दूसरा चरण है। बता दें कि दिल्ली हिंसा पर केंद्र सरकार को विपक्ष की घेरने की पूरी तरीके से तैयारी है, जहाँ पर अमित शाह के इस्तीफे की मांग यहाँ पर की जा सकती है। तो विपक्ष कार्यस्थगन प्रस्ताव का नोटिस भी दे सकती है। कांग्रेस दिल्ली के दंगों का मुद्दा जोर शोर से संसद में उठाने वाली है। तो बजट सत्र का पहला चरण 31 जनवरी से 11 फरवरी तक चला था। कांग्रेस और अन्य विपक्षी दल दिल्ली में हुए सांप्रदायिक हिंसा का मामला अब आज संसद में पूरे जोर शोर से उठाने वाले हैं और इसी को लेकर कह सकते हैं कि हंगामा आज संसद में देखने को मिल सकता है। तो अमित शाह के इस्तीफे की मांग यहाँ पर, क्योंकि इससे पहले भी जब कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल दिल्ली हिंसा को लेकर राष्ट्रपति के पास पहुँचा था तो उस दौरान भी मांग की गई थी कि जिस तरह से फेल्योर यहाँ पर साबित हुआ है उसको लेकर कहीं ना कहीं जिम्मेदारी यहाँ पर गृह मंत्री की बनती है और ऐसे में गृह मंत्री को इसके बदले तीन दिन तक जो दिल्ली जली है उसके चलते अब इस्तीफा दे देना चाहिए। तो इस्तीफे की मांग का शोर आज एक बार फिर से यहाँ पर सुनने को मिल सकता है। तो बजट सत्र का आज दूसरा चरण जिसकी शुरुआत होगी। पहला जो चरण था वो 31 जनवरी से 11 फरवरी तक चला। तो कांग्रेस सूत्रों के पार्टी के मुताबिक बता दें कि संसद के दोनों सदनों में सोमवार को कार्यस्थगन प्रस्ताव का नोटिस देकर दिल्ली में सांप्रदायिक हिंसा के मुद्दे पर बहस कराने की मांग की जा सकती है। इसी बीच लोकसभा में कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी ने भी कहा है कि पार्टी दिल्ली के दंगों का मुद्दा संसद में जोर शोर से उठाएगी। तो संसद के सत्र का दूसरा ये चरण है और इस चरण में जिस तरह से दिल्ली में हिंसा हुई है और कई लोगों की मौत हुई है, उसके बाद जो फेल्योर यहाँ पर हुआ है उसको लेकर लगातार केंद्र सरकार को घेरा जा रहा है और पूछ रहा है कि आखिरकार चूक कहाँ हुई और इस पूरी हिंसा का जिम्मेवार कौन है। और इसी को लेकर गृहमंत्री अमित शाह से लगातार इस्तीफे की मांग की जा रही है। तो आज सदन में देखना होगा कि किस तरह का हंगामा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो पहले से ही कांग्रेस ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिया और सीधे तौर पर कह दिया है कि इस पर कार्यस्थगन प्रस्ताव भी वो लाकर रहेंगे। और अमित दुबे फिलहाल हमारे साथ हमारे सहयोगी सीधे जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। अमित, आज संसद में हंगामे के पूरे आसार, जिस तरह से दिल्ली में हिंसा, हिंसा हुई, कांग्रेस का हमने देखा कि किस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, फिर राष्ट्रपति के पास डेलीगेशन पहुँचा और पत्र सौंपा गया कि जो भी हुआ उसकी जिम्मेवार कहीं ना कहीं केंद्र सरकार है और गृह मंत्री, और इसी को लेकर उन्होंने अपना इस्तीफा दे देना चाहिए और यही शोर आज वहाँ पर सुनाई देगा।
जी बिल्कुल, देखिए चूंकि दिल्ली हिंसा जो है वो उसके लिए सरकार की तरफ से बयान आ चुका है कि जो भी चर्चा है वो संसद के अंदर करने के लिए सरकार तैयार है, उस पे बहस हो, उसकी जो भी बातें हैं वो पार्लियामेंट में रखी जाएं। लेकिन विपक्ष जो है, सोनिया गांधी का जिस तरह से बयान आया था कि अमित शाह जो गृह मंत्री है उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए हिंसा के बाद, उसके बाद साफ हो चुका है कि किस तरह का ये बजट सत्र का दूसरा पार्ट जो आज शुरू हो रहा है कैसा रहने वाला है। तो जाहिर तौर पे चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा हो, दोनों जगह हंगामा देखने को मिलेगा। हालांकि राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में आज केंद्रीय संस्कृत विद्यालय जो खोलने का प्रोसीजर है उसे लेके जो बिल है वो आज राज्यसभा में लाया जाएगा। केंद्रीय एचआरडी मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जो है आज इस बिल को राज्यसभा में रखेंगे। लोकसभा में बिल पहले ही पास हो चुका है। इस बिल के पास होने के बाद कई जगह जो है खासतौर पे संस्कृति विद्यालय जो है, विश्वविद्यालय जो है वो जगह जगह पे खोले जाएंगे। तो इसे लेके ये बिल पास होना है।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी चीज की जिस तरह से विपक्ष ने अपना रुख अख्तियार कर रखा है, चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा हो, ऐसे में बिल किस तरह से पास होगा देखना होगा। जी
बिल्कुल, लेकिन जिस तरह से विपक्ष ने अमित तैयारी कर रखी है, क्या सरकार ने भी उसी स्तर पर तैयारी कर रखी है? क्योंकि पहले तक तो बाहर ही घेरा जा रहा था, लेकिन अब संसद में सत्र के दौरान यहां पर घेरने की रणनीति, तो क्या सरकार की भी रणनीति इसको लेकर तैयार है?
देखिए दो चीजें हैं। अगर हम लोकसभा की बात करें तो लोकसभा में सरकार सरकार के पास स्पष्ट बहुमत है, चाहे कांग्रेस हो या टीएमसी हो, समाजवादी पार्टी हो, किसी के पास इतने सांसद नहीं है जो नेता प्रतिपक्ष का भी उसे पद मिला हो।
हम्म।
तो जाहिर तौर पे लोकसभा में bjp मजबूत स्थिति में है। ऐसे में लोकसभा में लोकसभा चलाई जा सकती है, लोकसभा से चीजों को पास कराया जा सकता है। लेकिन खासतौर पे राज्यसभा की बात करें जहां पे bjp को किसी भी बिल को पास कराने के लिए कई बाहर के सहयोगियों की मदद की जरूरत होगी, चाहे वो सपा, बसपा, टीएमसी या यहां तक कि कांग्रेस।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो ऐसे में bjp के लिए काफी मुश्किल होने वाली है। हालांकि विपक्ष साफ तौर पे कह रहा है कि सत्र का कैसे चलाना ये काम जो है वो सरकार का है, हमारा नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में सरकार को लोगों से बात करनी चाहिए। लेकिन जिस तरह से बैठकें हुई, खासतौर पे जो चाहे वो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा बुलाई गई हो या पार्टी नेताओं के द्वारा बुलाई गई हो, उन सभी बैठकों में स्पष्ट हो चुका है विपक्ष एक साथ रणनीति पे काम कर रहा है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट हो चुका है और अब देखना होगा कि संसद में किस तरह का हंगामा, किस तरह का शोर शराबा यहां पर देखने को मिल सकता है।
और दिल्ली हिंसा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका अमित हमारे साथ जुड़ने के लिए।